नमस्कार वीकेबी न्यूस के खास पेशकश में आपका स्वागत हैं। दूसरी तरफ हसन मुश्रीफ और अजित पवार समेथ NCP नेताओं की परेशानी बढ़ा रहे महाराश्टर बीजेपी के वरिष्ट नेता और पूर्व सांसत किरिट सोमया को महाराश्टर के कराड रेलवे स्टेशन पर बीती राज जबरन उतार लिया गया। किरिट सोमया महालक्षमी एक्सप्रेस से कोलहापुर जा रहे थे। की ही नहीं बलकि जन्ता की भी इच्छा है। महाविकास अगाडी सरकार से हर वर्ग तंग है। आज जो समय राज्जे को देखना पड़ रहा है वह पहले कभी नहीं आया था। इस सरकार ने बहुत दुर्भाग्यपूर्ण समय ला दिया है। इसलिए जन्ता के मन में अब जोर है कि राज्जे में बदलाव होना चाहिए। गुबार अभी नेता सोनुसूद का भी फुटा है। सोनुसूद ने सोशल मीडिया पर लंबा नोट शेयर करते हुए लिखा है। सक्त राहों में भी आसान सफर लगता है। हर हिंदुस्तानी की दुआओ का असर लगता है। प्रदेश की इन पाच बड़ी खबरों पर अब विस्तार से नज़र डालते हैं। वाजे तथा अपने सहायक कुंदन शिंदे से 4 करोड 7 लाख रुपे लिये थे। प्रवर्तन निदेशाले ने इस महने ये मामले में वाजे, देशमुक्य नीजी सचिव, संजी पलांडे, नीजी सहायक शिंदे और 11 अन्य के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया था। अदाल का विस्तुरत आदेश शनिवार को उपलब्ध हुआ। हाल ही में सौमया ने मुश्रिफ के खिलाफ 127 करोड रुपे की मनी लॉंडरिंग का आरोप लगाया था। इसके अलवा उन्होंने कोलापूर जाकर हसन मुश्रिफ और अजित पवार समेत एंजिपी नेताओ की शुगर फैक्ट्रियों में हो रहे घोटाले की पड़ताल करन हाला कि सौमया ने उनकी बात नहीं मानी और शाम को पहले गिरगाव चोपाटी पर गनेश विसरजन के लिए गये। बाद में वहा से वे CSMT रेलवे स्टेशन आकर महालक्ष्मी एक्स्प्रेस के जरिये कोलापूर के लिए निकल गये। कोलापूर में हाला बिगडने का हवाला देकर कलेक्टर राहुल रेखावर ने उन्हें शहर में आने के लिए प्रतिबंधित कर दिया और इधर किरिट सौमया को बीच में ही कराट रेलवे स्टेशन पर उतार लिया गया। वहा से उन्हें सरकारे विश्राम गुरुह लाय जानकारी के मुताबिक उन्हें मुंबई की हद में वापस लेकर छोड़ दिया जाएगा। को भी उन्होंने सावधन किया। कहां कि सौमया का आरोप पूरी तरह निरर्थक है। मुझे तो किरिट सौमया की सीए डिग्री पर संदेह है। आरोप का खुलासा करते वे सफाई में कहां कि मेरे दामाद और मेरा ब्रिक्स कंपनी से कोई समद नहीं है। इसलिए सौमया क के खिला फिर मानहानी का दावा दर्च कराएंगे। उन्होंने कहां कि मुझे बीजेपी में शामिल होने का ओफर भी दिया गया था। मुझ पर लगे आरोप चंद्रकान पाटिल की साजिश है। वह कोलह पुर जिले में अपनी और भाजपा की नाकामी छुपाने के लिए मेरे उपर आरोप लगा रहे है। चंद्रकान पाटिल को पुरुशार्थ से लड़ना चाहिए। वे मुझ पर और मेरे परिवार पर बे बुनियाद आरोप लगा रहे है। इसी तरह की राजनित गिरिश महाजन ने जलगाओं में एक कार्यक्रम में दिया। प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस के उपलक्ष में आयोजित कोरोना वाक्सिनेशन मोहिम की समिक्षा करने के लिए गिरिश महाजन जलगाओं आय थे। उन्होंने कहां कि राज्य की सत्ता में बै दिखना पड़ रहा है वो पहले कभी नहीं आया था। इस सरकार ने बहुत दुरभाग्य पुरुना समय ला दिया है। इसलिए जन्ता के मन में अब जोर है कि राज्य में बदलाव होना चाहिए। इस सरकार के जाने के बाद भाजपा की सरकार आने पर सभी को न्याय मिले हम सक्षम विरोधी की भूमी का निभा रहे हैं। हमारे नेता देविंद्र पड़नविस चंद्रकांत पाटिल प्रविंद दरेकर राज्य भर का दौरा कर रहे हैं। जन्ता की समस्या के समाधान का प्रयास कर रहे हैं। सक्षम विरोधी के रूप में भी काम कर रहे हैं। अभीनेता सोनु सुद आयकर चोरी को लेकर चर्चा में है। आयकर विभाग ने सोनु के छे ठीकानों पर चापे मारी करने के बाद 20 करोड रुपे की टेक्स चोरी का आरोप लगाया है। अब सोनु सुद ने इस मुद्दे पर एक पोस्ट सोशल मीडिया पर शेयर किया है। सोनु सुद ने एक लंबा नोट शेयर करते वे लिखा, सकतर राहों में भी आसान सफर लगता है, हर हिंदुस्तानी की दुआओं का असर लगता है। इस लंबे पोस्ट में सोनु ने लिखा, आपको हमेशा अपना पक्ष रखने की जरूरत नहीं होती, वक्त खुद ऐसा क करता है, मेरी खुश नसीबी है कि मैं अपनी पूरी ताकत और दिल से भारत के लोगों की सेवा कर सका, मेरे फाउंडेशन में मौजुत एक-एक रुपया, कीमती जिंदगी बचाने और जरूरत मंदों के लिए है, इसके साथ ही कई मोकों पर मैंने विक्यापन देने वाले ब्रैंड्स को मेरी फिस डोनेट करने को भी प्रोतसाहित किया, तांकि कभी पैसे की कमी न पड़े, मैं कुछ महमानों की आवभगत करने में व्यस्त था, इसलिए पिछले चार दिनों से आपकी सेवा के लिए उपलब्द नहीं था, अब मैं एक बार फिर पूरी विनमरता के साथ आपकी सेवा में जिन्दगी भर के लिए वापस आ गया हूँ, कर भला, हो भला, अंद भले का भला, मेरा सफर जारी रहेगा, जैहिंद आज की सबसे बड़ी खबर रूस से है, वहां लादिमीर पूतीन का एक बार फिर रूस का राष्ट्रपती बनना लगभग तै हो गया है, रविवार को खत्म हुए संसदिये चुनाव में उनकी पार्टी ने जीत दर्ज की है, हलाकि विरोधियों ने धांदली के आरोप ल आरत के साथ विवात को सुलजाने में मदद करें, एक और हैरत भरी खबर अफगानिस्तान से है, दरसल अफगानिस्तान से इंग्लाइन तक भागने के लिए पाच चरनोवाला अवैद मार्क इन दिनों बेहत गुलजार नजरा रहा है, तसकर इन मार्गों को सुविदा जन फिर तालिबान के जंडे लहराते नजर आये, बदनामी के डर से घबराई इमरान खान सरकार ने जब इन जंडों को हटवाने के लिए वहाँ पुलीस भेजी, तो उसे खाली हाथ लोटना पड़ा, यह परेशानी तो खुद उसकी ही पैदा की हुई है, मगर स्पेन में प् ताबिक द्वीप के दक्षिन में कुम्रे व्येजा राष्ट्रे उद्यान से लावा, धुए और राक का मिश्रन हवा में फैला हुआ है, आईए इस खबरों को अब विस्तार से देखते हैं फ्लादिमीर पुतीन का एक बार फिर रूस का राष्ट्रपती बनना लगभग तैह हो गया है, रविवार को खत्म हुए संसदिय चुनाओं में उनकी पार्टी ने जीत दर्ज की है, हलाकि विरोधियों ने धांदली के आरोप लगाए है, शुरुवाती नतीजों के बाद राष्ट्रपती व्लादिमीर पुतीन मौस्को स्थित प्रचार मुख्याले नहीं गए, क्योंकि वह कोरोना वाइरस से संक्रमित लोगों के संपर्क में आने के बाद से एकांत वास में है, पार्टी का कहना है कि वह स्वस्थ है, धांदली के आरोप अंतरीम नतीजों के कम्यूनिस्ट को 21.3 प्रतीशत वोट मिले, जबकि अतिराष्टरवादी लातिमीर जिरिनोस्की की दक्षिन पन्ती, LDPR को लगभग 8 प्रतीशत वोट मिल रहे है, एजेस्ट रश्या पार्टी 7.6 फिसदी मत हासिल कर रही है, रूस में 3 दिन तक वोटिंग चली थी, जिस बंगाल की खाडी में भारत के साथ पिछले कई दशक से चले आ रहे समुद्री सीमा के सुलजने में नाकाम रहने पर बांगलादेश सरकार अब सयुक्त राश्टर पहुँच गई है, बांगलादेश सरकार ने सयुक्त राश्टर से अपील की है कि वह भारत के साथ विवा बांगलादेश के पूर्व विदेश सचीफ शहिदूल हक के हवाले से कहा गया है कि दोनों पड़ोसी देशों के बीच ये मुद्दा पिछले कई साल से लटका हुआ है अब तक कही बार की बातचीत के बाद भी दोनों ही पक्ष इस सीमा विवात का हल करने में नाकाम रहे है अब दोनों ही पक्ष सायुक्त राष्टर गए है और हम आशा करते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा प्लैटफॉर्म एक स्थाई हल मुहया कराएगा इससे पहले भारत सरकार ने अप्रेल में सायुक्त राष्टर में एक पत्र भेज कर बांगलादेश के आधार रेखा का विरोध किया था दरसल बंगाल की खाड़ी बांगलादेश के लिए एक अद्बुत संसादन है और उसके कानूनी समुद्रिक शेतर पर पूर्ण प्रभुत्वत देश की संप्रभुताख से जुड़ा हुआ है अफगानिस्तान से इंग्लैंड तक भागने के लिए पाच चर्णों वाला अवैद मार्क इन दिनों बेहत गुलजार नजरा रहा है तसकर इन मार्गों को सुविदा जनक बनाने के लिए कई हजार पाउंड की वसूली कर रहे है अगर कोई अफगानिस्तान से भाग रहा ह तो इस रास्ते में पहाडों से गुजरना होगा अगर पाकिस्तान का रास्ता लो तो रेगिस्तान पार करना पढ़ता है भागने के दूसरे चरण में लोग पाकिस्तान से तुर्की तक हवाई सफर कर सकते है लेकिन इसमें वीजा पर आया खर्च भी शामिल होता है एक गर्मनी, फ्रांस, बेलजियम या नेदरलेंड जैसे देशों में से किसी एक में जाने को कहा जाता है। रिपोर्ट में कहा गया है कि तालिबान द्वारा काबूल पर कबजे के बाद से मानो तसकरों के कारोबार में 150 प्रतिशत की वृद्धी हुई है। सरकार ने जब इन जंडों को हटवाने के लिए वहाँ पुलीस भेजी तो उसे खाली हाथ लोटना पड़ा। अफसर इस मदरसे के अंदर तक नहीं जा सके। पुलीस के पहुचने के कुछ देर बाद ही मौलाना अब्दुल अजीज अपने दफ्तर के बाहर एके फोटी सेमन लेकर बैड़ गया और धमकी देते हुए कहां कि तुम वहाँ क्यों नहीं जाते। जहां गलत काम होते हैं। यहां बच्चों को डराने आ गए। इस मदरसे में सैकडो लड़किया भी पड़ती है। घटना के वक्त ये भी जामिया हफसा में मौजुद थी। घटना के दौरान चात्राय मदरसे की छट पर जुड़ गई और तालिबान के जंडे लहराती र हलांकि इसलामाबाद पुलिस के डिप्टी कमिशनर ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहां कि जंडे उतरवा लिये गये हैं। लेकिन कई मीडिया हाउस ने इसके फोटोग्राफ जारी करके उनके दावे को खोकला करार दिया है। स्पेन में ज्वाला मुखी फटने के कारण लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुँचाएं जा रहा है। ये विसपोट ला पालमा के स्पेनिश कैनरी द्वीप पर हुआ है। स्थानिय लोगों के मुताबिक द्वीप के दक्षिन में कुम्ब्रे वीजार आश्रिय उ बार देखी जा सकते थे। विसपोट से पहाड़ी में दरारे आ गई है। विसपोट कितने समय चलेगा कुछ कहा नहीं जा सकता। कैनरी द्वीप के अध्यक्ष एंजल टोरेस ने बताया कि अब तक किसी के घायल होने की खबर नहीं है। इसी बीच स्पेन के प्रधान मंत पाइस हजार से अधिक जटके आने के बाद लापालमा हाई अलट पर था। कैनरी में सबसे एक्टिव ज्वाला मुखिक शेत्रों में से एक है। स्पैनिश नेशनल जियोग्राफिकल इंस्टिट्यूट के अनुसार लापालमा में सबसे पहले विसपोट 1430 में हुआ है। चन्नी के साथ दो डिप्टी सीयम ने भी शपत ली है। कॉंग्रेस ने दलिच चहरा आगे कर 2022 के चुनाव के लिए आधार मजबूत करने की रननिती अपनाई है। लेकिन आधार खिसकता देख पूर्व केंद्रियमंत्री डीवी सदानंद गौडा परिशान है। उनकी प साइरल वीडियो के सच को खारिच किया है। शर्मसार करने वाली इस घटना के अलावा विहार की राजदानी पटना भी गैंग रेप की वारदात से शर्मसार हुई है। राजदानी के एक बड़े होटल में एक इवेंट एंकर के साथ दो लोगों ने सामूहिक तुशकर्म किया। पिडित ने हावडा लोट कर F.I.R. दर्च कराई तो मामले का खुलासा हुआ। आरोफी मुजफरपूर के रहने वाले हर्श रंजन और उसके साथी विक्रांध केजरिवाल है। इस बीच एयरपोर्ट पर सेलेब्रिटी के साथ बदसलूकी की घटनाओं में एक औ और कड़ी जुड़ गई है। सत्यमेव जैते और बाबा की चौकी फेम अभिनेतरी आईशा शर्मा ने दिल्ली हवाई अड़े पर जांच के दौरा सुरक्षा एजनसियों पर बदसलूकी करने का आरोप लगाया है। उन्होंने अपने ट्वीटर हैंडल से लगातार आट ट्वीट कर आप बीती बताई है। इन घटनाओं के अलावा धोका धड़ी के मामले भी कम नहीं। दिल्ली की उत्तर पश्चिम जिला साइबर सेल ने स्टार मेकर सिंगिंग आप पर लाइक बढ़ाने का जहासा दे कर 90 गायकों से हुई करिब 10 करोड रुपए की ठगी का खुलासा किया है। इस मामले में साइबर सेल ने एक आरोपी को मेगा लेके शिलांग से गिरफतार किया है। ने चन्नी को पद तथा गोपनियता की शपत दिलाई। राज्यपार्टी प्रभारी हरिश रावत ने इसके पहले काहा था कि मुझे ये घोशना करते वे बेहत खुशी हो रही है कि चरंजित सिंग चन्नी को सर्वसम्मती से पंजाब कॉंग्रेस विधायक दलकानेता चु लुप्ति के साथ कॉंग्रेस मार्श 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाओं से पहले 32 प्रतिशत दलित मददाताओं को लुभाने की कोशिश कर रही है। पार्टी के पंजा प्रभारी माहसचिव हरिश रावत ने शाम को उनकी नियुक्ति की आउपचारी घोशना की। तब नए मुख्या मंतरी को लेकर दिन भर के कयासो वो उत्सुक्ता पर विराम लग गया। प्रेंगलूरू से लोकसभा सदस्य गौडा ने उन लोगों को चेतावनी दी जो इस वीडियो को आगे बढ़ा रहे है या डाउनलोड कर रहे है। उन्होंने कहा कि अदालत से इस क्लिप पर रोक के लिए आदेश प्राप्त किया है और जो कोई भी इसका उलंगन करेगा उसे कानून के तहट सजा मिलेगी। गौडा ने ऐसी सामगरी सोशल मीडिया पर अपलोड करने वाले का पता लगाने में लोगों से मदद की अपील की। साथ यह पता लगाने की कोशिश हो रही है यह किस की कर्तूत हो सकती है। बिहार की राजधानी पटना गैंग रेप की वारदात से शर्मसार हुई है। राजधानी के एक बड़े होटल में एक इवेंट एंकर के साथ दो लोगों ने सामुहिक दुशकर्म किया। मामला दो जुलाई की देर रात की है। होटल के कमरा नंबर 512 में इस शर्मनाग घ इजरिवाल है। इन दोनों पर ये आरोब भी है कि इन्होंने दुशकर्म के अगले दिन 3 जुलाई को होटल से पटना जंक्षन छोडने के दौरान पिडिता को फ्रेजर रोट के आसपास कार में जबरन गर्ब निरोधक गोलिया तक खिलाई। एफायर दर्च किया और इसे पटना के गांधी मैदान थाना को भेजा। इसके बाद गांधी मैदान थाने में एफायर कांड संख्या 338 बटे 21 दर्च किया गया और कारवाई शुरू कर दी गई। आरोपी फरार हैं दोनों ने अपना मोबाइल भी बंद कर रखा है। एरपोर्ट पर सलेब्रिटी के साथ बजसलूकी के घटनाओं में एक और कड़ी जुड़ गई है। सत्यमेव जैते और बाबा की चौकी फेम अभिनेत्री आईशा शर्मा ने दिल्ली हवाई अड़े पर जांच के दोरान सुरक्षा एजंसियों पर बजसलूकी करने का आरोप लगाया है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से लगातार आठ ट्विट कर आप बीती बताई हैं। अभिनेत्री के ट्विट करते ही यूजर ने प्रतिक्रियाए देनी शुरू कर दी। कुछ ने ट्विट पर एतरास जताया तो कई फैंस ने अभिनेत्री का समर्थन भी किया। कि इस तरह की घटनाओं से देश में ही सिर्शर्म से जुक जाता है। इतनी गालिया बकी की पूछिये मत। मुझे समझ में नहीं आया कि ऐसा वे क्यों करते हैं। अभिनेत्री के ट्विट का जवाब देते हुए हवाई एड़ा प्रशासन ने कहा कि आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। आप पूरा विवरन मैसेच करें जिसके अनुसार आपकी बहतर मदद की जा सके। दिल्ली की उत्तर पश्चिम जिला साइबर सेल ने स्टार मेकर सिंगिंग एप पर लाइक बढ़ाने का जहासा देखकर नब्बे गायकों से हुई करीब 10 करोड रुपए की ठगी का खुलासा किया है। इस मामले में साइबर सेल ने एक आरोपी को मेगा लेके शिलांग से गिरफतार किया है। पुलीस अन्य पेडितों के बारे में जानकारी जुटा रही है। गिरफतार आरोपी महावीर चार साल से इस तरह ठगी कर रहा था। पुलीस को आरोपी के खिला फिरोजपूर में साड़े आर्ट लाक और रुशिकेश में 24 लाक रुपए की ठगी की शिकायत का भी पता चला है। आरोपी ने बताया कि वह खासकर उभरते हुए गायकों को शिकार बनाता था। शालीमार बाग इलाके में रहने वाली गायक पचास वर्षिये लोकेश वहरा ने स्टार मेकर एप पर अपना अकाउंट बनाया था। जिस पर वह अपने गाने अपलोड करते थे। अप पर ही महावीर प्रसाज शर्मा नाम के शक्स ने उनसे ओनलाइन संपर्क साधा और दावा किया कि वह स्टार मेकर एप पर उनके अपलोड गानों पर लाइक बढ़ाने में उनकी मदद कर सकता है। लोकेश जासे में आ गए और उसे 21 लाख रुपए दे दिये। महावीर ने 21 लाख लेकर मुबाइल बंद कर लिया। करोडो रुपए के इस लेन देन प्रकरन में खाते की जाँच के आधार पर पिडितों से संपर्क किया जाएगा। सूत्रों की माने तो पिडितों की संक लोकेश जाएगा।